हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Educational Words Touch channel. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Half Subtractor के बारे में। दोस्तों, हम इस वीडियो में Half Subtractor के ब्लॉक डायग्राम, इसके ट्रुथ टेबल और के मैप डिज़ाइन करेंगे और साथ ही इसके Advantage और Disadvantages भी पढ़ेंगे। तो फिर चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम Half Subtractor के बारे में बेसिक जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। इसके बाद हम इसको डिज़ाइन करेंगे। पहला पॉइंट है कि combinational logic circuit. Half Subtractor एक कॉम्बिनेशनल लॉजिक सर्किट है जिसमें टू इनपुट्स और टू आउटपुट होती हैं। तो अभी हम डिज़ाइन करेंगे Half Subtractor. आप देख सकते हो कि यह ब्लॉक डायग्राम है, इसमें टू इनपुट्स ए और बी और टू आउटपुट डिफरेंस और बोरो दिए हुए हैं। हमने डिफरेंस को डी के साथ डिनोट किया है और बोरो को बी नोट के साथ। ए और बी इनपुट है, आप कोई भी नेम ले सकते हो इनपुट की जगह पर। तो अभी हम Half Subtractor का ट्रुथ टेबल लिखेंगे। ट्रुथ टेबल में हम इनपुट के ज़रिए आउटपुट की वैल्यूज़ को निकालेंगे। सबसे पहले हम इनपुट लिखेंगे। हमारी इनपुट जो है वो आप देख सकते हो, जो है ए और बी। तो मैंने अभी जहाँ पर इनपुट लिख दी है, तो अभी हम लिखेंगे आउटपुट। आउटपुट भी हमारी दो ही हैं, डी और बी नॉट। डी का मतलब डिफरेंस और बी नॉट का मतलब है बोरो। तो अभी हमने इनपुट और आउटपुट लिख दिए हैं। तो अभी हम डेटा को डिज़ाइन करेंगे। ए की इनपुट होगी ज़ीरो ज़ीरो वन वन और जो बी है, बी की इनपुट होगी ज़ीरो वन ज़ीरो वन। तो अभी हमने इनपुट की वैल्यूज़ लिख दी हैं। तो अभी हम डिफरेंस डी निकालेंगे। तो सिंपली ए माइनस बी कर देंगे, यानी ए को माइनस करना है बी के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। ज़ीरो माइनस ज़ीरो, इसका उत्तर आएगा ज़ीरो और बोरो भी आएगा ज़ीरो। फिर उसके बाद हम करेंगे ज़ीरो माइनस वन, जो डिफरेंस है वो वन आएगा और बोरो भी वन आएगा। फिर उसके बाद वन माइनस ज़ीरो करेंगे तो डिफरेंस वन आएगा और जो बोरो है वो ज़ीरो आएगा।
और अंत में हमारी जो वैल्यू बचती है वन को वन के साथ माइनस करेंगे और डिफरेंस ज़ीरो आएगा और साथ ही बोरो भी ज़ीरो आएगा। तो अभी हमने आउटपुट की वैल्यू इनपुट से निकाली है। डिफरेंस और बोरो जय दोनों आउटपुट हैं। हमने इन सभी की वैल्यूज़ निकाली है। शुरू में हमने Half Subtractor का ब्लॉक डायग्राम डिज़ाइन किया था। इसके बाद हमने ट्रुथ टेबल डिज़ाइन किया है। हमने डिफरेंस और बोरो की आउटपुट वैल्यूज़ फाइंड की है। तो अभी हम आउटपुट वैल्यूज़ फाइंड कर चुके हैं। अभी हम इनका के मैप डिज़ाइन करेंगे। जो के मैप है वो हम बोरो और डिफरेंस के लिए लिखेंगे ताकि हम बूलियन एक्सप्रेशन फाइंड कर सके। फिर हम एक्सप्रेशन की सहायता से लॉजिक डायग्राम डिज़ाइन करेंगे। तो अभी मैं के मैप डिज़ाइन करने जा रहा हूँ। I hope आपको बेसिक नॉलेज पता होगी के मैप की। सबसे पहले हम डिफरेंस का के मैप डिज़ाइन करेंगे। जो डिफरेंस की आउटपुट आई थी वो वैल्यूज़ हम इस के मैप में पुट कर देंगे। जो डिफरेंस की वैल्यूज़ आई थी वो ज़ीरो वन वन ज़ीरो थी। तो अभी हमने एक सिंपल वे में वैल्यूज़ को पुट कर दिया है। पेयरिंग तो होगी नहीं, तो एक सिंगल ही हम एक्सप्रेशन फाइंड कर सकेंगे। जो पहला एक्सप्रेशन है वो है ए बार बी, और जहाँ पर भी एक सिंगल वन है तो इसका जो एक्सप्रेशन आएगा वो है ए बी बार। अभी हमने डिफरेंस का एक्सप्रेशन निकाल लिया है, तो सिंपली अभी मैं इसको पूरा लिख दूंगा, जो D is equal to A bar B, उसके बाद प्लस, फिर उसके बाद ए बी बार। तो यह एक एक्सोर बन गया, तो इसको सिंपली लिख दूंगा मैं ए एक्सोर बी। जो A bar B plus A B bar था उसको ए एक्सोर बी बना दिया। तो अब सिंपली अभी हम बोरो का के मैप डिज़ाइन करेंगे। इसका भी हम सेम ही प्रोसीजर फॉलो करेंगे जो हमने डिफरेंस के वक्त किया था। तो अभी मैं बोरो की वैल्यूज़ लिखने जा रहा हूँ, जो है ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो। तो अभी हम जल्दी से जल्दी इस के मैप को पूरा कर देते हैं। इसमें भी कोई पेयर नहीं बन रहा वन का, तो इसमें भी एक सिंगल ही वन का एक्सप्रेशन लिखना पड़ेगा, जो है ए बार बी।
तो अभी हमने डिफरेंस और बोरो के जो एक्सप्रेशंस थे वो हमने निकाल दिए हैं। बोरो का मैं एक्सप्रेशन लिख देता हूँ ए बार बी। तो अभी हम इस एक्सप्रेशन की सहायता से अभी हम लॉजिक डायग्राम डिज़ाइन करेंगे। Half Subtractor के डिफरेंस और बोरो के जो एक्सप्रेशन हैं वह काफ़ी इजी निकले हैं। Half Subtractor डिज़ाइन करना काफ़ी सिंपल और इजी है। जो अभी डिफरेंस और बोरो के एक्सप्रेशंस आए हैं तो सिंपली मैं इनपुट लिख देता हूँ। इनपुट थी हमारी ए और बी। सबसे पहले हम डिफरेंस का लॉजिक डायग्राम डिज़ाइन करेंगे। डिफरेंस का लॉजिक डायग्राम था ए एक्सोर बी। तो इसको अभी हम ड्रॉ करने जा रहे हैं। सिंपल एक लाइन खींचूंगा मैं ए से और फिर उसके बाद मैं बी से भी लाइन खींचूंगा और उन दोनों लाइनों को एक्सोर गेट के साथ लगा दूंगा। तो यह डिफरेंस की आउटपुट बन गई है। तो मैं सिंपली लिख दूंगा D is equal to A XOR B। अभी हम डिफरेंस की आउटपुट डिज़ाइन कर चुके हैं, तो अभी हम बोरो की करेंगे। अभी आप जहाँ पर देखिए कि ए बार लिखा हुआ है, तो हम इस ए बार को नोट की सहायता से लिखेंगे, यानी मैं जहाँ पर एक नोट गेट लगा दूंगा। तो अभी मैं इसको एंड गेट में लगा दूंगा और ए बार के साथ बी लिखा हुआ है, तो सिंपली मैं बी से लाइन ड्रॉ करके एंड गेट में लगा दूंगा। तो यह हमारा बोरो की जो आउटपुट है वो कंप्लीट हो चुकी है। तो मैं लिख दूंगा B naught is equal to A bar B. तो दोस्तों अभी हमारा लॉजिक डायग्राम तैयार हो चुका है। तो एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूं कि हमने शुरू में क्या किया था। हमने शुरू में Half Subtractor का ब्लॉक डायग्राम डिज़ाइन किया था, उसके बाद ट्रूथ टेबल के जरिए डिफरेंस और बोरो की वैल्यूज़ निकाली थी, फिर उसके बाद के मैप डिफरेंस और बोरो का डिज़ाइन किया था और अंत में लॉजिक डायग्राम हमने डिज़ाइन किया है। I hope आपको Half Subtractor के बारे में पता चल गया होगा। तो अभी हम Advantage और Disadvantages Half Subtractor के देख लेते हैं। इसका एक सबसे पहला एडवांटेज दोस्तों यह है कि सिंपल कनेक्शंस। तो जैसा कि आपने देखा था कि Half Subtractor में बिल्कुल ही सिंपल कनेक्शन है। अगर आपने Half Subtractor के कनेक्शंस लगाने हैं तो यह काफ़ी इजी वे में हो जाएंगे। हमारा दूसरा एडवांटेज है कि डिज़ाइन यूजिंग नैंड गेट्स।
इसका दोस्तों मतलब है कि हम Half Subtractor को नैंड गेट की सहायता से भी डिज़ाइन कर सकते हैं। इसका दोस्तों अंत में एक डिसएडवांटेज है कि सब्ट्रैक्शन ऑफ टू बिट्स। इसका दोस्तों मतलब है कि Half Subtractor में सिर्फ दो बिट्स को ही हम सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, इसमें तीसरी बिट नहीं आ सकती। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने Half Subtractor के बारे में जानकारी प्राप्त की है। तो अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।